तो Minecraft का एक और Snapshot आ चुका है जहां पर बहुत सारी चीजें फिर से ऐड कर दी गई है, जैसे कि हथौड़े के लिए नए इंचेंटमेंट और कुछ बुरे इफेक्ट, और उससे भी ज्यादा बुरी चीज कि बैड ओमेन बदल गया है अब एक अभिशाप में। तो हथौड़े में थोड़े से ना इंचेंटमेंट आ गए, जैसे कि mending, unbreaking, smite, bane of arthropod और fire aspect, curse of vanishing भी इसमें डाल सकते हैं। बाइंडिंग क्यों नहीं है भाई? बाकी कई लोग सोचेंगे कि इसमें शार्पनेस क्यों नहीं है। भाई शार्पनेस की जरूरत नहीं है, नए इंचेंटमेंट आ चुके हैं बिना शार्पनेस के। जैसे कि ट्राइडेंट के साथ इंपेलिंग होता है, वैसे ही इसी के साथ डेस्टिनी होता है, मतलब कि एक नया आया है भाई। वैसे डेस्टिनी डेंटिसी है, डेंसिटी, डेंसिटी के देखो पांच वो होते हैं, जैसे कि इंपेलिंग होता है, इंपेलिंग के भी पांच होते हैं, शार्पनेस के भी पांच होते हैं, तो ऐसे ही डेस्टिनी के भी पांच रखे। तो डेस्टिनी इसका मेन वो है जो कि शार्पनेस इसकी बढ़ाता है, मतलब कि इसको ताकतवर करता है। ये लो भाई डेस्टिनी आ गया। अरे रुको मेरे को एक मैक ले लेने दो, क्योंकि मेरे को टेस्ट भी तो करना है। तो यहाँ से कूदेंगे, ऐसे मारेंगे, ओहो जमीन हिल चुकी है भाई, देख रहे हो कितना तगड़ा, मतलब कि इसमें इफेक्ट जोड़ दिए काफ़ी सारे अब नए नए। आधा भाई हाँ कुछ नहीं हुआ। अभी तो मैं सिर्फ एक ही सिंगल वो इंचेंटमेंट चेक कर रहा हूँ, इसके अलावा और भी इंचेंटमेंट ऐड करे गए हैं। चलो भाई थ्री टू वन, कुछ फ़र्क पड़ा? एक अटैक, दूसरा, तीन में ख़त्म भाई। वैसे एक मेरे से गलती से लग गया था इसका नीचे उतर के, तो भाई उतने ही समझ लो फिर भी तीन ही, ठीक है। अब अपने ये वाले हथौड़े को इस्तेमाल करके चेक कर लेते हैं क्या चल रहा है भाई इसका। अरे भाई एक में ही खत्म, वाह। अरे भाई इसका तो एडवांसमेंट भी है भाई। अरे भाई पगलेट पगलेट मरना नहीं, तेरे पे टेस्ट हो रहे हैं, मेरे को एक बार वो टेस्ट करने दो भाई। डेस्टिनी तो ऊपर से कूद के सिंगल गोलम को एक ही बार में मारने की ताकत रखता है भाई। ये देखो, हाँ ठीक से नहीं लगा, ठीक से नहीं लगा भाई। अगर मैं एक हिट उसको दूँ तो ये ऐसे ही मर जाएगा। वाह ये डेस्टिनी वाला ना सबसे में बहुत खतरनाक है। अगर किसी को हथौड़ा मिल जाए तो भाई सच बता रहा हूँ, वो अपने आप को थोर मत समझना, क्योंकि अगर गलत लग गया ना तो मर भी जाओगे भाई ऊपर से कूद के। इसके अलावा एक और इसमें इंचेंटमेंट डाला जो कि ब्रीच के नाम से, ये रहा ब्रीच वन टू थ्री फोर, चार मोड होते हैं इसके। और इसका काम क्या रहता है कि जो भी आर्मर पहन के आता है उस पर ज़्यादा इफेक्ट देता है। इसके अलावा हथौड़े के लिए एक और इंचेंटमेंट आया जो कि विंड बर्स्ट, बर्स्ट जो भी है बर्स्ट कर देता है भाई ये। ये वन टू थ्री के तीन लेवल आते हैं इसके, और इसका भाई बहुत तगड़ा रोल है, अभी पता चल जाएगा, पहले मैं एक बार डाल लूँ ये। अब आपको दिखाता हूँ इससे होगा क्या भाई। देखो जैसे कि हमारे पास गोलम है, ठीक है, मैं इसको ऐसे ऊपर से कूद के ऐसे मारूंगा तो मैं ऐसे जंप करूंगा, देखो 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 भाई, अरे भाई मर जा, देख रहे भाई डैमेज नहीं। चलो थ्री टू वन, आ भाई मर, अरे नहीं, देखा मैं बता रहा था ना थोर बनने की कोशिश मत करना, नहीं तो ऐसे ही मरोगे। चलो ये ले, अरे ये तो कुछ ज़्यादा ही हो गया, एक बार में मर गया। डेस्टिनी वाला तो करूंगा नहीं क्योंकि डेस्टिनी एक बार में मार दे रहा है इसको। चलो थ्री टू वन, ये ले, एक दो, अरे भाई मेरी हेल्थ खा गया भाई, ठीक है ठीक है। अरे मैं ऊंचे कूदे बिना भी कर सकता हूँ भाई ये काम तो, वाह। तो इसका मेरे को पता चला भाई कि इसमें कूदने की जरूरत ही नहीं है भाई, सीधा ऐसे मारो अपने आप ही कूदा देता विंड। देखो अरे भाई मर गया, छी, लेकिन मेरी हेल्थ ले गया। चल पिग ये ले भाई, मैं खुद नहीं कूद रहा है, खुद मेरे को कूदा रहा है। ये ले। अरे यार ये अगर ये ऐसे करेगा दूर नोक बैक भेजेगा तो भाई मारना मुश्किल है, शायद से नोक बैक को ठीक कर दे इसका। तो बात कर लेते हैं मोब इफेक्ट की, जो कि यहाँ पर नई नई चार तरह की पोशन ऐड कर दी गई है। तो भाई सबसे पहली पोशन हमारी आती है भाई विंड चार्ज की, जिसके लिए आपको अपना ये ब्रीविंग स्टैंड चाहिए। इसमें डालने ओकवर्ड पोशन और जो हमारी ब्रीज रोड है इससे बन जाएगी भाई हमारी एक पोशन। आन दो आन दो। अब ये विंड का लेवल कितना होता है, इसका सिर्फ एक ही लेवल होता है और ये तीनों तरह की होती है भाई, ये फेंकने की भी होती है और ये भी होती है। इससे होता क्या है भाई, मैं गेम मोड सर्वाइवल में जाके खुद पे मारने वाला हूँ। चलो भाई क्या हुआ, मेरे पे विंड चार्ज लग गया। ये चीज़ हमें दूसरे पे ट्राई करनी पड़ेगी तभी पता चलेगा। चल भाई पिक बलि देने के लिए आजा, इस पे डालते हैं ये वाली पोशन और अब इसको तलवार से मार, नहीं हथौड़े से मारते हैं। कुछ नहीं हुआ। आ देखो हुआ हुआ हुआ, ये मरता है ना तो भाई ये यहाँ पर दिक्कत कर, अरे यार मैंने ऐसे ही मार दिया। और इसको मारते हैं भाई, क्या हुआ, हाँ देखो फूटता है। तो अगली जो पोशन बनने वाली है वो कोब वेब से बनने वाली है। इसके लिए बस आपको ओकवर्ड पोशन चाहिए और कोब वेब डाल देना है भाई। कम से कम इसका यूज आ गया है, अब ये खाली सड़ने के लिए नहीं है, इसका एक बुरा इफेक्ट बनता है। ये बनता है भाई पोशन ऑफ वेविंग, ये भी नेगेटिव इफेक्ट है। जितने भी इफेक्ट बता रहा हूँ सारे के सारे नेगेटिव इफेक्ट ही होने वाले हैं। वैसे हम इस पे मार के देखते हैं, अब देखते हैं। ओ देखो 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 ये इफेक्ट पड़ा, ये देखो यहाँ पर एक कोब वेब आ गया। तो भाई फर्क पड़ता है, कोब वेब आ जाते हैं भाई। आजा कौन मरेगा। अगर मैं इस पे मारूं और इसको मैं अपने इससे मारूं तो देखो यहाँ पर कोबवेब आ गया, बस यही काम है। छी। तो एक पोशन और करी गई है ऐड जो कि ओजिंग के नाम से है। इसके बनाने के लिए आपको स्लाइम ब्लॉक चाहिए होगा पूरा का पूरा। ये वाली पोशन ना मेरे को सबसे बढ़िया लगे है, इन चारों पोशन में से सबसे बढ़िया है। इसको चाहे नेगेटिव बोल लो चाहे पॉजिटिव बोलो, लेकिन ये पोशन बढ़िया है। इससे क्या मिलता है भाई, ये ओजिंग पोशन मिलती है। और ओजिंग पोशन का काम क्या होता है भाई, किस पे फेंकूं, ये डालते हैं इसके ऊपर और इसकी बलि देंगे भाई। ये ले, अरे ये ले। आप देखो भाई यहाँ पर हो जाएंगे स्लाइम स्पोन। अब हम स्लाइम को मार के देखते हैं कि कितनी स्लाइम हमें मिलती है। ठीक है, पाँच मिली है भाई, और भी होनी चाहिए भाई। टोटल पाँच ही मिली है, मतलब नो इस्तेमाल करो और पाँच बनाओ यार। ठीक, अच्छी पोशन है, कोई बुरी नहीं है। इससे आप चैलेंज ले सकते हो भाई, किसी अपने प्लेयर पे मारो और वो बेचारा भाई मर के स्लाइम ड्रॉप कर देगा। ये एक काम करो भाई, अपने ऊपर ही पोशन फेंक के मार लो, ताकि भाई कोई भी आपको प्लेयर मारे तो वो आपको मारने के बाद अपना उलझा रहे भाई स्लाइम में, है ना भाई, सही आइडिया है ना। अब एक चीज और बता देता हूँ जो कि आपको थोड़ी अजीब लगेगी कि हमारे जो स्टोन ब्लॉक है ना भाई, इससे भी एक पोशन बनती है।
जो कि भाई एक अजीब पोशन है, इन्फेस्टेड इन, इन्फेस्टेड के नाम से ऐसे कुछ होता है ना, इन्फेस्टिएशन, इन्फेस्टिएशन पोशन बड़ी काम की पोशन है भाई। ये भी इसी की तरह काम करती है जैसे स्लाइम वाली काम करती है। पिक को बुलाना पड़ेगा भाई बलि के लिए। तो ये काम क्या करती है भाई, जैसे मैं इस पिक को मारूंगा तो यहाँ से कुछ नहीं निकला। अच्छा लिखा हुआ है पाँच परसेंट चांस है स्पोन करने के, एक दो दे, दे ठीक है। तो गोलम में भाई इस पे मारेंगे पोशन और इसको मारेंगे, देखते हैं सिल्वर फिश, फिश आती है कि नहीं। हार्ट होने पे है ये। अरे एक तो आ जा, हाँ देखो एक आ, दो आई भाई सिल्वर फिश। अरे इसने खुद नहीं मार दी भाई, तेरी रक्षा के लिए आई थी ये। तो ऐसे भाई कीड़े निकलते हैं शरीर में से, पाँच परसेंट चांस है इन कीड़े निकलने के। तो आ जाते हैं हमारे खास चीज पे, जो कि हमारा ट्रायल चेंबर। ट्रायल चेंबर में भाई बार बार चेंजेस हो रहे हैं और इस बार जो चेंज हुआ ना वो बहुत ज्यादा खतरनाक है। अब ना ट्रायल चेंबर को ढूंढने के लिए ना नक्शे भी बनते हैं। ये वाला नक्शा नहीं है क्योंकि इसे खोलेंगे तो कुछ, अरे यार तो ये नक्शा देगा कौन भाई, ये कार्टोग्राफर देगा। चलो कार्टोग्राफर को बुला लेते हैं भाई। ठीक है भाई देखो ये आगे सवाना विलेज और टाइगर विलेज के मैप भी दे रहे हैं। तो ये है भाई सवाना विलेज, देखो ये बता देता है कि सवाना का विलेज कहाँ है। वाह, हमें खोलना है भाई दूसरा है, ये जर्नी मैन पे खुलता है। ये देखो भाई आ गया फाइनली ट्रायल चेंबर का मैप। तो ट्रायल चेंबर के मैप निकलवा सकते हैं, जो कि दिखता है भाई कुछ इस तरीके का। ओहो, तो देखो ये बता दिया कि यहाँ पर है ट्रायल चेंबर। बिल्कुल तमीज के साथ जाएंगे भाई, अब पहले की तरह उसमें वैसे नहीं जाएंगे। तो देखो यहाँ बताया हुआ है नीचे ट्रायल चेंबर, बिल्कुल ओके काम खत्म, खोदना शुरू करो। ट्रायल चेंबर, ट्रायल चेंबर किधर है? अरे है, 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 है भाई। तो ये है भाई हमारा नया ट्रायल चेंबर और एडवांसमेंट भी मिल गया है। तो नए ट्रायल चेंबर के अंदर एक खास चीज आई है जो कि है भाई ये वाला वोल्ट। ये देखो कितना डरावना वोल्ट है। हमारे जो नॉर्मल वोल्ट है ये नॉर्मल वोल्ट है, ये डरावना वोल्ट है। और इनकी एक खास चीज दिखाता हूँ, देखो ऐसे मैं इनके पास जाता हूँ ना, ये मुंह खोल लेता है ऐसे। क्यों भाई ये कुछ खींच रहा है, ये देखो ये भी खोल लेता है, ये भी खोल लेता है भाई, दोनों अच्छे हैं। तो इन दोनों को खोलने के लिए ना भाई की बदल दी गई है। अब अब दो अलग अलग तरह की की बनती है। एक तो होती है ट्रायल की, एक होती है ओमिनस ट्रायल की, जो कि एक अभिशाप वाली ट्रायल की होती है। तो अभिशाप इसमें एक ऐड किया गया है, मतलब ओमिनस अभिशाप सुनने में थोड़ा अजीब लग रहा है, लेकिन हिंदी में यही मतलब होता है भाई इसका। तो देखो अगर मैं इसमें खोलता हूँ तो ये मेरे को दे देता है भाई थोड़े से सामान, जैसे कि ये बस चार कचरा। और अगर इस वाले को खोलता हूँ तो ये मेरे को देगा कुछ तगड़ी चीज़, जैसे कि भाई ये चीज़, ये चीज़ और ये चीज़। और भाई ये वो भी देता है भाई हथौड़े का सामान। अब जो भी हथौड़े का सामान होगा ना भाई, ये नॉर्मल ट्रायल चेंबर में निकलेगा, ये निकलेगा सिर्फ इसी के अंदर। बाकी तो जो ब्रिज रोड होती है वो तो आप बना ही लोगे भाई, ढूंढ लोगे। इसी के अलावा देखो भाई पूरा का पूरा ट्रायल चेंबर चेंज कर देगा। यहाँ पर एक कुछ ये क्या कुछ चीज़ है, ये ऐसा लग रहा है जैसे कोई इसी के अंदर यहाँ पर ना अलग अलग और भी रूम्स ऐड किए गए हैं, जो कि भाई कुछ पार्क और टाइप के भी है, वो मेरे को ढूंढना है कहाँ है। देखो कुछ यहाँ पर ये भी रूम ऐड किए गए हैं जिसमें एक स्पाइडर का ये भी है भाई, पता नहीं पहले था कि नहीं। और यहाँ पर देखो फाउंटे फाउंडेशन भी है और ये थोड़ी सी जगह भाई बदलते जा रहे हैं इसको पूरा, नए नए डिज़ाइन ला रहे हैं। और मुझे लग रहा है ना कि जो ये ओ यहाँ पर एक और चैम्बर है, ये मतलब कि ये तो ज़्यादा मिलेंगे। चलो भाई इसमें ये वाली की मारूं। ओहो ये अड़ रहा था। देखो ये की काम नहीं करेगी भाई इसमें, ये करेंगे तो इसमें से हथौड़े का सामान मिलेगा। देखो फिर से वही कच-, कचरा नहीं। हाँ देखो, ओ ये कचरा है। देखो ये रहा छुटकू सा पार्क, और एक ऐसे कुद्दम कुद्दी करो और यहाँ से कूद जाओ और ऊपर जाओ। ये तो छोटा सा पार्क हो रहा है भाई, इसमें बड़े बड़े पार्कोर भी ऐड करे गए हैं। बाकी एक देखो यहाँ पर और भी है भाई, ये कई सारे मिलेंगे, ये अच्छी चीज़ है। इसमें से मिलेगा हमें वो सामान, एक तीर मिले। अरे यार जी। तो अब आ जाते हैं अगले अपडेट पे, जो कि भाई इस अपडेट का सबसे ज़्यादा खतरनाक अपडेट है, क्योंकि ये पूरे गेम को बदलने वाला है। अभी देखो क्या होता, अरे रुको मेरे को वहां जाना पड़ेगा। देखो जब भी पिलेजर होते हैं, पिलेजर के अंदर एक राजा होता है, वो राजा अगर आ जाएगा हमारी किस्मत तो हाँ देखो आ गया। तो जब पहले इसको मारते थे ना तो इनसे बैड ओमेन मिलता था, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा भाई, अब इससे मिलेगा सामान। ये उठा के ले गया क्या कंजर। तो यहाँ पर मिल गई मेरे को भाई ओमिनस की बोतल। पहले क्या होता था, सीधा बैड ओमेन मिलता था, लेकिन अब बैड ओमेन नहीं है, अब मिलता है भाई ओमिनस, जो कि भाई बोतल है। पूरा बदल दिया भाई सब कुछ, सीधा हमें कुछ इफेक्ट नहीं मिलने वाला जब तक इस बोतल को पियेंगे नहीं तब तक। और एक चीज़ और दिखाता हूँ मैं, रुक जाओ एक और मारने दो तभी पता चलेगा भाई। ये देखे, देख रहे हो भाई, ये दोनों एक साथ इकट्ठे नहीं हुए, क्योंकि भाई इनके अंदर भी अलग अलग लेवल होते हैं। जैसे कि इसमें है बैड ओमेन फाइव, इसके अंदर है भाई बैड ओमेन फोर। तो ओमिनस की अगर मैं बोतल देखूँ तो इसके टोटल फाइव लेवल होंगे, और इनको मैं स्टैक भी कर सकता हूँ भाई, ये खास बात है। अगर मेरे को फाइव लेवल मिलेगा तो फाइव लेवल को मैं स्टैक कर सकता हूँ। तो होता क्या है भाई, अब अब मैं इसको पी लेता हूँ भाई। पीने के बाद मेरे को मिल जाएगा एक खतरनाक इफेक्ट। ये दिख रहे हो भाई, बैड ओमेन अब मिला है मेरे को, और इसका भाई रूप भी बदल दिया गया, डरावना कर दिया। अब लग रहा है जैसे कोई अभिशाप है, लेकिन ये चालू नहीं हुआ। किसी विलेज में चले क्या? ओहो, अरे मैं अभी तक गया नहीं था, रुक जा, मेरे मेरे को बाहर जाने दो यहाँ से। ना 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 ना, अभी मत करो, अभी मत करो। रेड पड़ चुकी है। ओके, तो विलेज पे रेड पड़ चुकी है भाई। इफेक्ट बदल दिया गया है भाई। ये लेवल फोर की रेड पड़ेगी, तो लेवल फोर में कौन कौन आएगा देखने दो। मैंने लेवल फोर ही पी है ना, अरे फाइव पी है मैंने। फाइव में देखो इंचेंटेड सामान लेके आ रहे हैं भाई बंदे, वाह। रेड तो और ज़्यादा खतरनाक हो चुकी है, और ये मारना शुरू कर दे। अरे कंजरो, तुमसे कितने का है मारने के लिए? लेवल फाइव की रेड भाई थोड़ी सी खतरनाक होती है। अगर आपको लेवल फाइव का मिल जाए ये बैडोमैन की चीज़ तो भाई आप फंस जाओगे बुरे तरीके से। और हाँ, एक चीज़ और बता दूं मैं इसके बारे में कि इसको फेंक नहीं सकते हम। दूसरी चीज़, इसको जब भी हम पियेंगे तो टूट जाएगी बोतल इस तरीके से। ओ एक और इफेक्ट, अगर हम किसी भी इवेंट के अंदर ही इसको पी ले तो ओ ये रे ना बंदे आ चुके हैं भाई, मतलब कि वो इफेक्ट भाई खत्म, अब ये नया इफेक्ट चालू हो जाएगा इसी रेड के बाद। वाह ओ कंजरो, ठीक है भाई, समझ में आ गया होगा कि ये कैसे काम करती है भाई ये ओमिनस की बोतल। अगर इसको कोई पिएगा तो इफेक्ट पड़ जाएगा। अब देखो मैं गेम मोड सर्वाइवल में जाके दिखाता हूँ, अगर मैं इसको पीऊँगा तो ये बोतल टूट जाएगी, और बोतल टूटने के बाद दोबारा कभी नहीं मिलेगी भाई। वैसे पोशन की मिलती भी नहीं है। तो जैसे ही आप बोतल को पियोगे ना, आप विलेज में जाओगे तो रेड पड़ जाएगी। ये वाला जो ओमिनस का इफेक्ट है ना, ये उसमें बदल जाएगा भाई बैड ओमेन के अंदर। ये बैड ओमेन के अंदर बदलने के बाद फिर भाई रेड पड़ जाएगी और फिर आप मारे जाओगे अगर ये लेवल फाइव की हुई तो। इसी के अलावा माइनक्राफ्ट में और भी ज़्यादा अपडेट करे गए हैं भाई, इतनी ज़्यादा लंबी लिस्ट है, देखते देखते थक जाओगे, इतने सारे अपडेट है। लेकिन मैंने आपको मेन मेन चीज़ें आपको बता दी है कि क्या क्या अपडेट हुए हैं। तो भाई अगर आपको ऐसे अपडेट और देखने तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करो और इस वीडियो को लाइक जरूर करना। और आज के लिए बस इतना ही, मिलते नहीं गेम के एपिसोड में।